हेलो एवरीवन आज बेसिक लेक्ट्रिकल अंजिनरिंग दा थर्ड लेक्चर है आज दे इस लेक्चर दे वेच मैं तानो अल्टरनेटिंग क्रंट्स बारे पड़ा मांगा अल्टरनेटिंग क्रंट्स दा टॉपिक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है जेकर आप एक्जाम द दे जड़े कंसेप्ट ने ओथे यूज उन देनी सो इस लेक्चर नो बहुत ही त्यान देनाल सुनें हो ठीक है नेक्स्ट कपी पैन जरूर कोल रखे करो अधे नाल किया कि शोटनोर्स तो ही नाल बनाई जाया करो शोटनोर्स ता मतलब एक जिदो तुसी एक्जाम तो डे सब्सक्राइब करनाया जिरन ने ऑज दक चैनल फोल्detर लीट यहें किता सबनेटेंटक करन तो है किwhy m मी एक साथ होने ड़ेकम आसके मातलब हो टिन युस अट़े कर्या का ते शेडिंगी है युसे घंक का इन अचतलब ऑफ संधे ड्यूंश कहिए ठीक है उधी वोल्टेज अंदेउस होई है उधी यडिटी पलरीटी है उची जो रही है विद रस्पेक्ट टू ताइम ठीक है कदी यू पाउस्टीव हो रिए घदी जीरो हो रही है कदी नीक्टिव हो रही है ओके, इस्थ दी प्लार्टी औफ वोल्टेज चेंज फिन्जी ताइम जेकर, निजेकर, फिर प्राज़ ने जेकर, इन्दु ने प्लारुटी टाइम देनाल चेंज हो रही है प्लारिटी दा मतलब पॉजिटीव नेक्टीव हो रही है ठीक है पॉजिटीव फिर नेक्टीव फिर पॉजिटीव फिर नेक्टीव ओके इन्हों के दिने प्लारिटी जेकर प्लारिटी वोल्टेज दी चेंज हो रही है विद रिस्पेक्ट जो यह वोल्टेजस, आल्टरनेटिक वोल्टेजि आ, यह दी करके जड़ह कुरंट्ट फ्लो कीत था कि फ्लो करेगा किसे शर्किर दे भी चूँँ उचीड़ा क्रंट फ्लो करदा परा, अल्टरनेटिंग वोल्टेज ने उस करसे कर के क्ली यह और अलटन सकते मतलब के टाइम दे नाल उओ आपने मैगनिटूड नू ते डूरे क्शन चेंज करता प्या अब अग क्रЕंट टाइम दे नाल करण्ट नियदा वाध मैगनिटूट एटरेक्शन दोनों चींज हो रही है इस कारके उनों की केंदेने alternating current कें देने हैं क्लियर नेक्स्ट आ गया sinusoidal alternating voltage sinusoidal alternating voltage की हुँ दिये जिन्हों आपा sign wave कहने हैं ठीक है एक यह sinusoidal alternating voltage ओके होड़ ज्यादा मैं डीप नहीं ता नू कर्वावां के ज्यादा दीप चल जांगा ते उदेनाल की होएगा ता टाइम एस टाइम ज्यादा वैल्यूएबल टाइम है ठीक है जिन्हें कंसेप्ट दी जरूर थे उन्हां करवाई करवाई करवागा और सिनुर साइडल अल्टरनेटिंग वोल्टेश किये कि जिदो हुन स्पोस करो के साध्य कोले के मैगनेट ठीक है एन एक यह एस इदे विचोन कोई कंड़क्टर अपक मार रहे हैं जिदे जिदा कंड़क्टर ने को मनाए ओदा दा ओदा मैगनीजूट एब वोल्टेश दा भी चीज़ उना है फिर एक टाइम तो बाद इने वदना शुरू करना है ठीक है पॉस्टिव साइकल एक ही बन गया नेगटिव साइकल बन गया और सिनुस्वाइडल अल्टरनेटिंग वोल्टेश कैन बी प्रडियूस्ट भाए रोटेटिंग कोईल विद कॉंस्टेंट एंगुलर वेलोस नेग्या अल्टरनेटिंग वोल्टेश जड़ीया ओपैदा हो जागी और एक एक क्वेशन नेगा साइब आल्टरनेटिंग जोल्टेज ठीक है फोन एक ही भी वी इन दिया इस्टनेनस वैल्यू उन्हों है पकासके वैल्यू औफ और अल्टरनेटिंग वैट टीम कोई भी omega t omega angular velocity of the coil angular velocity of the coil ओके एक क्वेशन बहुत ही important है एससे क्वेशन देनार लेटर कई क्वेशन आई इन्देने सो इससे क्वेशन नो जुरूर मतलब अपने दमाग दे वेचे बठा ले हो कि वी इस है एक पिरिये बिदिंदा वहै टोकल टू वीम साइन अमेगा टी वी म कि ये मैश मवली ओरने इंक नेटिंग व्डेंग वोल् STEP टी त्रवीक इन्zneग का सिनो सोइडल आलटरेनेटिंग कुरन्ट और एक हिन दाए जीडि वॉल्टेस्न शोइडल Rebecca Dequal पडियूसों ये उद्ही विद्हें करता करेगा उन्हों के देसिनोष वाइडल आल्टरेनेटिंग करन्त हो लो सिन्होच साइड चांड से नाल total and magnitude दोनों चेंज करता है अल्टरनेटिक हो अल्टर दा मतलब हो चेंज हो सदा अल्टर दा मतलब अभी चीज हो सब दिए यह भी चेंज हो रही है यह सुन्जी सिनुसाइडल लग गया ना होता मतलब कि यह साइन में यह जिदा जिदा आपा मेंगा दी वैल्यू नूचेंज क आपास 270 कर दिए तो माइनस वान नहीं दिए साइन 90 वान नुन दाए ठीक है यह वैल्यू आप आइथे लग यह यह ने तो जहे साइन मलों सा डुकलो साइन टैन डिगरी है वोदी भी कोई ना कोई वैल्यू होएगी पॉइंट थे विच ओके एक यह इंक्रीज हो यानि व आई यह उन्हों आपा कहते हैं कि वेल्यू ओफ क्रंट एड टाइम टी आई एम की है मेक्समा मेल्यू ओफ कॉन्ट आई की है मेक्समा मेल्यू ओफ क्रंट आई एम पैर देविच MPI यह थे IPV प्या हो सच्वदा है IP दा मतलब दावा पीग वेल्यू आफ क्लियर हो गया हो तो पर लड़न दी वेव शेप वेफर्म ठीक है वेफ ओम सीनु कि जाओ किन दे वेफर्म है क्लिर आ कीए वेफर्म है हुन वेफर्म किद था इना नहीं डिफाइन किती है बेफ ना मतलम दा दी शेप आफ दी कर्व अब्टेंड भाई प्लोटिग दी इसंतने स्वल्यू एक वोल्टेज और क्रंट एज ओडिनेट ठीक है एस साइड ते की लिए आए वोल्टेज और क्रंट एज ओडिनेट अगेंस्ट टाइम ऐज अपसीसा ठीक है टाइम जढवा वहाँ इस इस ड्रेक्शन देवीच लड़ांगे इस कॉल्ड वेफॉर्म आकी बन की यह वेफॉ स्थूलर भी हो सब्सक्राइब करन्ठ लागे तो सब्सक्राइब आल्टनेटिक इस कॉंटिटी एट एने इंस्टरनेटिक वॉर्ट आप यूज करते पर थे कि वोल्टेज भी हो सब्सक्राइब एझने इंस्ट इनस्ट के अल्टनेंटिंग कौन्टिटी एट एडनें इस टेज हो पा मतलब किसे इन इनस्ट करेंट भी इसने कृंटे आप एक ह्यां अ्चे कहानी सब्राइब है जोड़ दाँके एक ठीक है दोनों साइकल नूज राटा डिने या ते वन कम्पिलीट सेट और पॉसिटिव एड़ेटीब वैल्यूज ओफ एन अल्टनेटिंग कौन्टिटी साइकल किया जिदो आपा पॉसिटीव साइकल ठीक है तिन एक्टिव साइकल तोन नमच्ट आघे, वह की माझा जिया करा साइकल बन गया, क्लियर? अद्धा पॉजीटीव धान एक्टीव दोन नहीं मिलके की बनाता, साइकल बनाता साइकल की हो गया, one complete set of positive and negative values of alternating quantity, clear? साइकल या पता चाले गया, नेक्स्ट की आ अल्टरेशन आल्टरेशन कीं दिया one half cycle ठीक आल्टरेशन दा मतलब कि यौन दा व' कोई भी हाफ साइकल लाव पाहा में तो ही पॉस्टीव लाव पाहमे नेक्टिव लाव ठीक है पामे तोभी पॉस्टिव साइकल लाओ तेपर लीए लए निए अल्टरनेशन ठीक है जह करतु उसी करला पॉस्टिव ला रे इन्हों आपा कहा आंगे एक औरनेशन यहे तु ही नेक्टिव भी नाल ला लेया उखिक निया दो खोल टरनेशन फिर अगेदे पॉस्ट ये 50 याप साइकल ने एक फिप्टी एत्र स्ङाड़ रखती साइडोल फ्रीक्वेंसी इट मेंस ओ दा किना अल्टरीनेशंट तो गिया अजिएखंगी फंटर अलटरनेेशंटcussions लूड़ गैक के आवे तेक साइकल बंदा इस्टेंट इस्टायं सभी पता चाल आगया किसे भी पालते डिशिः आप वैल्यू बड़ेंट कर देया जनरी सान वैल्यू मेल दी है उन्न्हों के इन्देने इस्टेंटेंटेनियस मैल्यू नग्सट टाइम पीड़ डाइम टेकरनें सेकंट से फिकाह चैंड शेक्टन से वच अपर टाइम लियाव दिटाइम टेकरनें सेक्ट इन कंप्लीट वन साइकल और फैन अलिट ट मॉंति इंग काउंट इन कर दिक यू दिया रन पॉस्टि टीड साइकलay ते अनक्रिव साइक लें ओके जिननास हमालिया किनने टाइम ने ठीक जिनना समालिया एक cycle complete हो देली ऊनुकी कहतना गे time period ठीक है time taken seconds to complete one cycle एक cycle एक cycle का दो बने हैक जित अपोस्टिव ते निक्तिव दो नो मला हांगे ठीक है, the time taken in seconds to complete one cycle of an alternating quantity is called time period, जिनना समा एक cycle complete हून देवेच लेंग दाए ऐसी quantity उन्नों की केंदेने time period केंदेने, clear, next आगा दी नमबर ओफ फ्रिक्वेंसी केंदेने, इसकार दीन नमबर ओफ साइकल्स डैट अकर इन वन सेकेंड इसकार्ड फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी देज़ा उन्ट वाओ कि इन दा हर्ट्स कि उन्दा है, होड़ इन्नु आप फिर एक वरी चंगी दीकर समझेंदी कुशिच कर देया, फ्रिक्वेंसी की होगी, फ्रिक् पर्ता कर दी पर यह साइक्वेंसी कोईन्टी उन्नों कहीं देने फ्रिक्वेंसी किन्ये शाइकल होड़ जे कार देविछ जड़ी फ्रिक्वैया र्यों सुप्टी हट्स है, ठीक है व्लास फ्रिक्वेंसी 50 यार्ड फ्यक्रत दा मünde की आ एक शैका है और इक शैक्वा और 돼pt किने साइकल उन देने पंजास साइकल होन गेत ओकी या फिटी हर्स ताहां बने की ठीक जिनने नंबर ये मालो पच्छी या पच्छी हर्स दा मलों किये पच्छी साइकल जड़े है एक साइक्ड देवेच अक्रोर रेन किलि की आगा एंप्लीड न्यू यू नू एंप्लीड कर देया ठीक होने खोर आव एप्षे है है नंहीं थोornik देखा बैघा ऑए Сंब ना चाहिए अंप्लीड किलिये correct टीक है इंप्लीड किलोग्रण आगे the maximum value positive or negative दोना दिखाल का रहे है पॉस्टिव आप साइकल दी भी तेन एक्टीव आप साइकल दी भी the maximum value attained by an alternating quantity is called its amplitude and peak value और पीक कर लो ठीक है और peak value clear के जड़ी maximum value of crore या frequency sorry cycle the Mlac quantity दी उन्हों की कहतांगे amplitude आठागे हो नेक्स्ट की रिलेशन्स ने important relations इन्हों ते अनल समझो time period and frequency देवेच की रिलेशन है time के दी कुलन दा 1 by f दे 1 by f दे ठीक स्पोस करो 50 hertz देता आगा ओधा time period portion 1 by 50 कर देना तुसे 0.02 seconds आ जाजेगा एक यह what is this एक यह time period है clear कई वर यह थोई confusion हो जिन दी है क्लियर next गे एंग्लर frequency and frequency एंग्लर फ्रक्वेंसी दिया अबेगा मेगा के देक वह एगी तू पाई टी तू पाई बाई बाई टी ते वन बाई टी के देक वह एगा एफ दे जेकर यह थे वन f t is equal to one by f a f नुए दर लाजो ठीक है एफ नुझी साइट लागे बाई टी हो गया ठीक है यह थी पर पर ता कीपूट करता तू पाई एफ कीपूट कर दांगे टू पाई एफ क्लियर नेक्स्ट ए फ्रिक्वेंसी एंड स्पीड अस्पीड है फ्रिक्वेंसी ए यह की रिलेशन है यह की यह अपां एक फॉर्मुला कर दे ही 120 सॉरी 120 एफ बाई पी ठीक है यह वाला कर दे नहीं न ते इस तरी के दर आला आपां सिंक्रोन स्पीड कर दे ही ओहीं फॉर्मुला इथर की था कि एफ नू अपां इधर लेंदा था ए एन इंटू पी होगे नंबर पोल्स इंटू स्पीड डिवाइड़ बाई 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 जीरो नजीरो केंसल हो गया तो से वन हे फंद्रहुंसो गुना चार डिवाइड़ बाई बाई वन टवंटी जीरो आपां थीरों स्पीड गिवन ने नमबर पोल्स इन आ तो ही एक फ्रेक्वेंसी क्योंकर कर सकाए यह बैद को फिट्वेंसी अच्छे एवरेज वेल्यू ऑफ अल्टरनेंग क्वांटिटी एवरेज वेल्यू के देख एक कुलम दिए है वी एवरेज मर्लों वोल्टेज भी आप्रेज वैल्यू इस एकल टू 0.637 into maximum value of the voltage उन्हें इते हैं कि इस तरीके दा स्वा जड़ा तानों पुछा जा सकता है उन्हें आप सिंपली की करना V is equal to 200 sin omega T उन्हें करना कर दो जी यह दी average value कर दो इन्हें तुही multiply करना है ठीक है समझ लगी कि आ कि ये इन्हें आपा compare करना जी एक्वेशन में voltage वालीता नों करवाई है ये कि ये Vm sin omega T Vm दी वैल्यू सा टुकवा गी है ते सवन Vm दी वैल्यू ही चाहिए दी ही सिंपली की कि ता V is equal to जहां V average average value कर दो नों क्या है ते शे 6070 गुना 200 किना आजेगा 103.4 दे क्रीव दी वैल्यू आजेगी एक यागे दी एवरेज वैल्यू अगी किड़ा को का में एसी तरी कना करेंट दा विदान पोसाग दिने एदन एक्वेशन देदें का दन के आवरेज वैल्यू कर दो क्लियर कोने कची जैदे वचनोड का लो दी एवरेज वैल्यू ओफ एसी एसी कॉंटिटी दी चाल कर देपे यां ओवर अंप्लीड साइकली जीनो ओवर अंप्लीड साइकलीज जीरो एक्ट आ क्लियर नेक्स आगा चाहिब वोल्टेज तोर टोर इन टीए ऊक्रेडी वह ऐलिए एवरेज वायल्यू मैक्सिमुम बैलीव जाहां फिर अपने आरमेश से जा मैक्सिमम में जा फिर एवरेज एक यह आरमेस वैल्यू एजड़ी का देविज वोल्टेज आ रही है ओकेडी वोल्टेज आरमेस वैल्यू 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 आ रही है वोल्टेज दी होना आरमेस वैल्यू ने थोड़ा समझें दी कोशिश कर देया कि मेरको दोर जिस क्रेंट पास करवाया ठीक है यह सी को भी आपांच डिग्री हीड जड़ी यह जनरेट करवा लिए यह सी ने थोड़ा जा क्रेंट यड़ा ज्यादा लेयाए के देना लो डी सी दे कंपेरीटिवी ठीक है डी सी या यह एसी या समझेंदी कोशिश करनी है कि यह एक्जम्पल ठीक है और हंड्र अंपियर निया पाई देविच लाने एदेविच अपा एक या एदी मैक्सिमुम वैल्यू जो इन्हें लाई हो यह ठीक है जो इन्हें वैल्यू लाई यह वह बट अपां वेखना माग डीसी ने सेम हीड जिनरेट कर लगया किनी वैल्यू लाई यह फेरिजन डीसी देनाल कर देव है ओके उन्यूनिवर्सल मोटर से यह वह एची जाल जन दियांग डीसी देवी जाल जन दिया ने तकार देविच डीसी हो ज़ेए दिए सी आपा दो सोबी दे रहे है ना दोन्यों जडिया कॉन वोल्टेश ता शेम ही दमाग ना ज़े 202 व आरमेश वैल्यू ए ठीक है इसे दिखना आयरमेश भी तुहिए कर साख देजें ये देविच पिव लगु धनू इक्वेशन देदने कि इननी आई आई स्पोस करो देतां विच्च वेख समें ओमेगाटी के अरुमेश वैल्यू करता हो तुहिक अंहोना आइम वैल्यू तो सी जड़ी तन वोल्टेजी एक्वेशन में दसी है या क्रेंट दीक्वेशन दसी है तो इसे सिंप्ली उन्हां कंपैरिजन करना है आइम सान पता चाल लग्या सतर पॉइंट सातनू तुही हंडर देनाल मल्टीप्लाई करा दो किनना आ गया पॉइंट सासो साथ तुन आपा हंडर देनाल मल्टीप्लाई कराया करना आ गया सत्र पॉइंट सात्र अंपियर क्लियर ठीक है नेक्स्ट टे फोर्म फेक्टर फोर्म फेक्टर की दाए इट इस दी रिशो ओफ आरमेस वैल्यू डिवाइड बाई एवरेज वैल्यू आरमेस पॉइंट सासो साथ एवरेज वैल्यू की निए पॉइंट शेसो से इंती एक वन पॉइंट बन वन की आगया यह फोर्म फेक्टर आगया जोनेट लेसं दावा क्योंकि आपा एव्यम ले आते अभी वीमल मांगे ते एक कैंसल हो जेगा क्लियर नेक्स्ट आगे पीग फेक सब्सक्र च प्रक्टर अने ऐम्यक्सम मिल तूढ और मेस्ट इन्यू पेल्यू दियू आरे मिस्दल्यू एक न्हान अगए का पाईटी अधि थ oraz म約 शूर्मख पेल्यू तूलिव ऐं ठीका गर यह बहुन इन्दि एक पॉइंट अधिनिए ड मैक्स्मु ली आए लान नंने एक के डिये वोल्टेज दूजी के डिये क्रेंट वेन टू अल्टरनेटिंग क्वांटिटीज आफ दी सेम फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी दो नहीं सेम है मतलग एक दी 50 आट जे दूसरे दी 50 आट जे आट हैव डिफरेंट जीरो पॉइंट्स बात एन जीरो पॉइंट ने ओ लग लग नी ते इन नुआ आपके का दान गांगे फेस्ट डिफरेंस के दान गांगे 5 देन आले नूदिनोट किता याई थे आधे को 5 या न इन आ देविच किया एक ये फेस्ट दिफरेंसे एक ये कि रिजिस्टन्स आप वीदी लुव एलिएवेह वई Őल देः वई में में गटि अ अप रिजिस्टन से कि देविच कि यह देविच की उन्दा अप्लाइड वोल्टेज एंड क्रंट और इन फीज ठीक है होड़ इत्थोसा नोगी पता चालदा है कि जेकर आपां क्रंट नू इसी सरकर देवे फ्लोक रवा मांगे उदा जेड़ा क्रंटे वोल्टेज ते क्रंट दुन्नों फेस देवे चोन गे मतलब कि दून ना दा जेड़ा जीरो पॉइंट सेम नहीं ओके उस्तों बाद आपां क्रंट के देख़ आजेगा वी बाए आर ठीक है ते पावर पावर आजेगा वी इस एकल टू पी इकल टू वी इन्टू आई एंड आई स्केर आर और और आई स्केर आर ओके अगि एसी थू प्योर इंडक्टंस जीदो इंडक्टंस दे विच आपां फ्लो करू वांगी होड़ जेकर आपां इंडक्टंस दे विच वैच फ्लो करू मूंदे या ते जेड़ा वोल्टेश्ट्ट्ट देवेच एंगल बांदाय किन्य दानावान दाय 90 डिग्री एथे प्योर दी कालकार देपे हैं क्रंट लेक्स बिहांइड वोल्टेस बाइन नाइंटी डिग्री यह कुई जाए इंडक्टर्व एक यह इंडक्टर्स जेदी आगी जिदा कॉईल्स देप चोग रंट फ्लो करूंदे है ते क्रंट वोल्टेज नाणों पिछे रहें दाए पहल वोल्टेज थे क्रंट देवें जिड़ा एंगल हो किना एंटी डिग्री यह इन्हों की कहता है क्रंट लेक्स बिहांइड वोल्टेज भाइए पाइब टू और नाइंटी डिग्री और नाइंटी डिग्री अपा इस वेफॉर्म तो समसाख देया कि पहला वोल्टेज चल लैग्ज uns तामलव अलवह क्रंट सिड़ा वा उन नबेबर इभी वॉल्टेज नाळों पिछे रहेंदा है नबे डिग्री वोअटेजना पिछें रहेगा केस केसर दे वेचे एंड़क्टर दे केसर देंवेचे तो इस् target के इस तहोन में मैं कि जए है रिजिस्टर से के सिफ दश्या ही दोन्नों कफे जाल देैं नि दोनों कफे जल हमें क्रांट थे वोल्लेग जोन्म कफे आई इस एकल टू आई एम साइन ओमेगा टी माइनस पिछे रहा रोल्टेज ना लो अब वोल्टेज एंगले करना पिछे रहा पाई बैट टू सिंपल अगरेट दी एक्वेशन बना आती है क्लियर समझ लागी ना नेक्स लाइन दा इंड़क्टिव रेक्टर्स ठीक है और आई एम के देख बोल आई एम एकल टू विएम गवाई ओमिगा अल ओमिगा एंटव यह ournell देर्याक्टर्स ст क्लियर ओपोजिशन अफट बाय इंड़क्टर्स Нूदिा अफ्लो ओफ कृंट जहां कृंट दे रस्ते दे वेच ठीक है जेड़ा इंडक्टन्स ओपजीशन दे एरिया इंडक्टन्स रुकावट पार यह उन्हों की केंदेने इंडक्तिव रेक्टन्स एक मोटर एं मोटर दे वेचे कोईलस ने वोचे क्रेंट फ्लो करदा प्याए को ठीक है नेक्स्ट जी आपा गल करिए इंडक्टीव रेक्टंस थी उन्हों आपके नहीं दिनोड कार देया एक्सल देना इंडक्टीव रेक्टंस था यूनट भी जड़ा वा ओम ही होएगा क्योंकि एदा काम मी रस्ता ही रोकना क्रंट दा क्रंट नू दे रस्ते जर कावड पूना दावा ठीक है दा काम मी किया क्रंट दे रस्ते दे वेचर कावड पॉना तो एदा यूनट भी ओम रहेगा एक्सल इस इकल टू वी एम बाए आई एम होना वैल्यू तो ही लेक्साग देजे आर मैस कर दी एक्सल के दी कुला गया वी बाए आई एक्सल दी वैसे वै दाट इकवल आजेगा टू पाई एफ ऐल अग्लियर हुण जड़े इंडक्टर उन दा ना अंड़ीट लू पास हों दिया ठीक है डी सी दे वे चाजे करें अनडेक्टर नस जड़िए का टो पोजीशन दाएगी क्योंकर डीसी दी फ्रेक्वेंसी निन दिया जीरो हों दि उन दे यह वसक इनरी मंनेटीख फील्डिल्ट इन दी फोर्म ऑफ मगनेटीक फील्ड इन दी पम ऑफ मगनेटिक क्रेड स्थस्दे जड़ें मढ क्रेड नीख औरोर रदे देने पावर जड़ी अब्सार्ब नहीं कारते बिल्कुल भी ठीक है पावर एब्सार्ड इन प्योर इंड़क्टन्स जित्थे जिरो दी गाल आजे न वो आईडियल केस लह रहे हैं पेर अंड़क्टन्स दी गाल करन देयां पावर की नियने अब्सार्ब कीती जीरो क्लियर उसी त्रू प्योर श्थे च्टन्स ठीक असी तूप यॉर कपैस्टन्स वत्य पना इंडक्टंस लेह गां कि लिए वह ब्सक्राइव का सी मिलर्ली वोसी तरी कंड नापा सर्केटिज आईन आपना करांगे फर्क कि यागा है ओच ए क्रंट यड़ावा वोल्टेज नरों पिछे रह रहा ही एच वोल्टेज जड़ी हो क्रण्ट नो पिछे रह रही है ठीक है वोल्टेज नो आप रेफरेंस लिया इस करके किया इते यह लिखना है क्रण्ट लीड्स दी अप्लाइड वोल्टेज भाई पाई बैटू और नाइंटी डिग्री क्लियर के जड़ा टीक है वोल्टेज नो 90 डिग्री है देनाव ठीक होड़ी देखो के वोल्टेज कितो स्टार्ट होई इस प्योंगर्ण पहलड नहीं अब्य डिग्री स्टार्ट हो गया है पेल लियर के तिया करंटे वू लीड का रादा प्या आई एक फेस डीफरेंस हो गया तोनों क्वा है तही डिफेरेंस कहता है क्लियर होने एवरेक्वेशन संजन दिकोशिष करिए वी इस इकल टू वी एम साइन अमे गटी देए के सब्सक्राइब करें ना प्लास पाइबाइट वाजेगा समझ लगी होन वेखो एक चीज तान नो नहीं सिखन मिल गी आ साइन ओमेगा टी जे कोई कहा दे जी लीड करदा प्लास लेख दो जे लैक कर दा दे माइनस लेख दियो क्लियर प्लास माइनस दे यह साइन के दाले के हो लाइन यह थे कि दाले नहीं है क्लियर होन प्लास टीव रेक्टरस के पैस्टिव रेक्टरस भी जो आपा पिछे ले पाड़के आया इंडक्टर सबलों ओई जी जे ओपोजीशन अफर्ट बाए कपैसितन्स तू क्रंट फ्लू इस वान भाए अमेगा कैसी सी ठीक एस कौंट इनुना आप आप हटर्वाइव मिगा सी की कादांगे कपैस्टिव रेक्टरस के दांगे एक्सी देनार इनू दिनोड कर दें आखेसे देन आले नू डिनूड करांगे रेक्शन फ्लीर एक्सी इस इनुड़ टूवान भाई टूपाई एफ कि एक इसी त्रीक के देनाल जहां फर इनू इजदा ही ले रहन दो क्लियर यूनट एदा भी कियो हाएगा ओम होएगा और यूनट दी गाल करिए यह अन्डेक्टिव रेक्टन्स कपैस्टिव रेक्टन्स रिजिस्टन्स इंपीडेंस जड इन्हें सालने यूनट की उन देने ओम उन देने इंपीडेंस अग्गे मैं पड़ाओ नहीं है यह सिर्फ सिंपल बेस्की बेस्की पड़ा रहा है था नूँ एक सी के देख वड़ा गया वन बाए ओमिगा सी और वन बाए टू पाई एफसी पावर और अब्जोर्ड इन प्योर ट्राओं सिस जीरो कफ़ेसेरी जड़ी पावर एब्ज़ाअ वेगी कि वेग्टर ये जीरो अगिक्रें ही एक onion भेंली मेंट ने जनना देक्समर्तान उती स्ययाहि कड़ा handy Innok harsh property उन्डिए कपेस्टर प्रॉपटी इन्डिन्डिया कंपोनेंट ने स्टोर्स energy द्स देगाल करीये मगनीटइक फ्रील्ड आब मगनेटिक की फीयल्ड वर्म हो फिनेयेih ते कपैस्टर जड़ा वा ओ एलेक्रिक फील्ड फॉर्म देपेचे नगजी स्टूर करेगा लेक्रिक फील्ड ओके ते जड़ा हर्जिस्टर हुन दाए उकी करता है पार नू या नर्जी नू डिसीपेड करता है डिसीपेड करेगा ओके स्टुडेंट्स होपसो तानू आज दे लेक्टर दे विच्छे बहुत को सिखन मिले आएगा सो एदे नोट्स जिदूर नाल दी नाल प्रेपेर करते रहा करो ओके स्टुडेंट्स थैंक्यू